आज की कहानी ऐसी एक शक्सियत की है जिसकी नौकरी करोना महमारी की वज़ा से चली गई थी लेकिन हिम्मत नहार कर अपने जुनून को बनाया पेशा आज हम बात कर रहे हैं सूरत की जलाक दिसाई की जिड़ों ने नौकरीक होने के बाद अपनी शौक को वापस अपनाया और शौक से बनाया बिस्नस जलाग देसाई को बच्पन से ही पेंटिंग बनाने में काफी दिल्चस्पी थी और वो स्कूल में प्रतियोगिताउं में भी हिस्सा लिया करती थी पेंटिंग्स में दिल्चस्मी होने के बाप जूत जलाग ने अपनी करियर ओशद विज्ञान में बनाया इसका कारण ये था कि पेंटिंग्स को अस्थिर करियर के रूप में माना जाता है साल 2011 में जलाक ने औशद विज्ञान में मास्टर्स पूरा करने के बाद 12,000 रुपे की मासिकाय के साथ एक फॉर्मसिटिकल कमपनी में काम करना शुरू किया हाला कि लगपक चार वर्षों तक इसक्षेत्र में काम करने के बाद साल 2015 में जलाक ने अपने पच्चों के पालन पूशन के लिए तीन साल का ब्रेक लिया 2018 में जलाक ने फिर से पेशेवर दुनिया की और रुप किया लोगडाउन के बीच समय बिताने के लिए जलाक ने अपने बच्च्पन के शौक को वापस पकड़ा और अपनी बनाई हुई पेंटिंग्स को सोशल मीडिया प्रोफाइल पर पोस्ट करना शुरू किया लोगों की अपार प्रशंसा ने जलाक को पूर्ण काले का रूप से कला को आगे बढ़ाने के लिए प्रेडित किया और फिर उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा जलाक को उनकी पहली पेंटिंग के लिए 15,000 रुपे मिले थबसे उन्होंने अब तक 40 से अधिक पेंटिंग बेची है और लगबग 3 लाख रुपे कमाने में सफल रही है एक साल पहले जलाक ने अपने प्रियजनों की सलापर JD Creators Lane के नाम से एक वेबसाइक की शुरुवात की है जहां वो अपने कारें को प्रदर्शित करती है अपने एक इंटर्व्यू में जलाक कहती है जो मैंने अभी नेता और हस्य अभी नेता है मांग दवे को अपनी एक तस्वीर भेजी तो वो मेरी प्रशन सा करते ठके नहीं साथ ही जलाक बता दी है मैं एक ओल रॉंडर नहीं बना चाहती लेकिन मुझे हर तरह की कलाकृती करना पसंद है क्योंकि ये विभिन प्रकार की रचनात्मक्ता दीती है रालकला वर्तमान में सबसे अधिक चलन में है और मैंने अब तक 30 वाल क्लॉक, 6 वाल पीस, कोस्टर और कई अन्य चीज़े बनाई है जलाक की कहानी वाके ही विहित प्रे नादायक है उन्हेंने साबित कर दिखाया कि यदि दृड अच्छा शक्ती के साथ जुनून का पीछा किया जाए तो सफलता अवश्य मिलती है